हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपना YouTube channel Proper Class में। आज के इस वीडियो में हम प्रतिशत से संबंधित क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। तो आइए देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या है और इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। पहला क्वेश्चन है, 40 छात्रों की किसी कक्षा में किसी दिन 20% छात्र अनुपस्थित थे, उस दिन कितने छात्र उपस्थित थे? आइए इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन है, 40 छात्रों की किसी कक्षा में किसी दिन 20% छात्र अनुपस्थित थे, यानी एक कक्षा है जिसमें 40 छात्र पढ़ते हैं। प्रश्न कह रहा है 20% छात्र अनुपस्थित थे, यानी उस दिन 40 छात्रों में से 20% छात्र नहीं आए थे पढ़ने। और कह रहा है अनुपस्थित कितने छात्र थे, उस दिन कितने छात्र पढ़ने आए थे। कुल छात्र कितने हैं? 40 है। और कितने छात्र अनुपस्थित है? 20। तो 40 का 20% निकालेंगे, 40 का 20% भी निकालेंगे तो कितना आएगा? आइए निकालते हैं। 40 का मतलब क्या होता है? गुणे, और 20 को ऐसे ही लिख देंगे और परसेंट को हटाते हैं तो ये बट्टे में आ जाता है 100 बनकर। तो 0 से 0 कट और जी इस 0 से इस 0 को कटा देंगे तो नीचे क्या बचा? कुछ भी नहीं। और ऊपर 4 और 2, 4 और 2 को दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? 8, यानी 8 छात्र अनुपस्थित थे, यानी उस दिन 8 छात्र नहीं आए थे। और क्या पूछा है? उपस्थित छात्र। तो कुल छात्रों में से 8 छात्र को घटा देंगे, यानी अनुपस्थित छात्र को घटा देंगे तो उपस्थित छात्र हमारे निकल जाएंगे। तो आइए घटाते हैं। 40 में से 8 घटाएंगे तो क्या आएगा? 32, यानी हमारा आंसर हो गया 32 छात्र उपस्थित थे। इसी क्वेश्चन को हम लोग ठीक से बनाने की कोशिश करते हैं। आइए यहाँ पर बनाते हैं। 40 छात्रों को हम लोग 100% मान लेते हैं और इसमें अनुपस्थित कितने छात्र हैं? बीस परसेंट छात्र अनुपस्थित हैं। इसको बीस परसेंट छात्र अनुपस्थित और बीस परसेंट छात्र को माइनस कर लेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा? अस्सी परसेंट। तो अस्सी परसेंट को चालीस चालीस छात्रों का अस्सी परसेंट निकालेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। चालीस का अस्सी परसेंट, अस्सी यही परसेंट को यहाँ से हटाएंगे तो यहाँ पर सौ आ जाएगा। इस जीरो को इस जीरो से कटा देंगे और इस जीरो को इस जीरो से कटा देंगे तो नीचे तो क्या कुछ भी नहीं बचा, ऊपर क्या बचा? चार और आठ। चार और आठ को दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? बत्तीस। बत्तीस हमारा आंसर हो गया। यहाँ पर भी उतना ही आंसर आया और यहाँ पर भी उतना ही आंसर आया। हाँ तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।